या टॉपिक तो आपने पढ़ ही लिया है। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे हम किसी भी Cue Card को वन मिनट में प्रिपेयर कर सकते हैं। आपको पता है when you appear for exam, है ना, जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे होते हो in front of the examiner, तो क्या होता है, examiner आपको क्लियरली वन मिनट का टाइम देते हैं एंड ड्यूरिंग वन मिनट वो आपको एक पीस ऑफ अ पेपर और पेन भी देते हैं, so you can prepare notes. अब मुझे पता है कि आप में से काफ़ी सारे लर्नर्स ऐसे हैं कि जिन्हें लगता है नोट्स तो प्रिपेयर करना ही नहीं चाहिए। सो अकॉर्डिंग टू यू जो लोग नोट्स प्रिपेयर करते हैं उसमें करते क्या हो यार आप लोग, है ना, कि एक मिनट में क्या आप लिख लोगे, है ना, कौन सी कोई स्टोरी लिख लोगे। बट I believe जो नोट्स प्रिपेयर नहीं करते हैं वो गलती कर रहे हैं। इस वीडियो में मैं कितना अच्छा मेथड बताने वाली हूँ नोट्स प्रिपेयर करने का वन मिनट में, जिसके थ्रू आप easily two and half minutes and even up to three minutes आप बोल पाओगे किसी भी Cue Card टॉपिक पर। सो वन मिनट बहुत ही ज़्यादा प्रेशियस है। आइए देखते हैं कैसे। सो लेट्स से हमारे पास एक Cue Card टॉपिक आ गया and the topic is an event you attended recently. An event you attended recently. अब यार ज़रूरी नहीं है कि आपने कोई आर्ट एग्जीबिशन अटेंड करा है तो उसी के बारे में बात करोगे। अब जैसे I am not into arts, मुझे इतना कोई इंटरेस्ट नहीं है, ऐसा कुछ इंटरेस्ट नहीं है कि मैं म्यूजियम्स में जाके देखूं ज़्यादा, है ना, या कुछ आर्ट एग्जीबिशन जाके अटेंड करूं या कोई पेंटिंग का कुछ कुछ ऐसा अटेंड करूं। So every person is different. हो सकता है आपको काफ़ी अच्छा लगता हो, अगर अगर लगता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कहाँ पे कब क्या अटेंड करा है, ठीक है। So an event you attended recently. So I think मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी करी थी ये चीज़ शॉर्ट्स के through. So I went to this YouTube Educon event, ठीक है। सो, आपको पता होना चाहिए कि आप किसके बारे में बात करने हो, बस एक स्टोरी आपके माइंड में होनी चाहिए। अब वो वन मिनट में आपने उस स्टोरी को कैसे एक्सप्लेन करना है। लेट्स से आपने बात करी किसी एक पर्टिकुलर इवेंट की। सो, मुझे पता है मैं यहाँ पे यूट्यूब एडुकॉन इवेंट की बात कर रही हूँ, तो मैंने लिख दिया यूट्यूब एडुकॉन इवेंट। अब ये कब हुआ था इवेंट वो भी पता है मुझे, ट्वेंटी फोर्थ सितंबर, ठीक है, 2022। अब ये जो इवेंट था ट्वेंटी फोर्थ सितंबर को दो साल के गैप के बाद हुआ था, दो नहीं तीन, because I vividly रिमेंबर जब मैं सबसे पहली बार इस इवेंट में गई थी ना, Summer was only two year old, है ना। सो, खाली वो टू था, he was about to, that time he was about to turn two. So वो छोटा सा, he was just crawling there and walk कर रहा था, सॉरी क्रॉल तो नहीं कर रहा था, दो साल का था। सो, तब की ये बात है। सो, उसके बाद ये इवेंट हुआ ही नहीं थ्री इयर्स, क्यों? क्योंकि कोविड आ गया था। तो that means ये अब थ्री इयर्स के बाद हुआ, तो वो मैं एक्सप्लेन करूँगी। I was looking forward to attending this event. Why? I was pretty excited ठीक है, for this event because it didn't happen for, क्यों कितने साल नहीं हुआ, didn't happen for 3 years, ठीक है, because of COVID-19 situation आपने मेंशन कर दिया ये। सो, आप क्लियरली बता पा रहे हो कि क्या हुआ, कैसे हुआ, ठीक है। फिर आपने क्या करा उस इवेंट में, आप वो चीज़ कुछ मेंशन कर सकते हो। अब टाइम तो 1 मिनट का है, आपको पता है कि अब आपने एडुकॉन इवेंट के बारे में बात करना है। अब इट्स बेटर आप इस स्टोरी को आगे एक्सप्लेन कर रहे हो, आपको पता होना चाहिए, बस आपने क्या करा वो शॉर्ट में लिख दो। मैंने शॉर्ट्स शूट करी थी कुछ इंग्लिश सीखो वाले चैनल के लिए, मैंने कुछ शॉर्ट्स शूट करी थी वहाँ पे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे किस तरीके की वोकैब यूज कर सकती हूँ, द फूड वॉज डिलीशियस, ठीक है। सो वहाँ पे क्या था, buffet, okay. It was in hotel, hotel Aloft and the whole area looked like Dubai. क्यों? क्योंकि वहाँ पे इतने सारे स्काई स्क्रेपर्स थे, ठीक है। आपको जो जो चीजें लगती हैं वो उस तरीके के वर्ड्स आप यूज कर सकते हो। रिजुविनेटेड मतलब रिफ्रेश हो गए वो इवेंट अटेंड करके। नॉस्टैल्जिक फील कर रहे थे, क्यों नॉस्टैल्जिक फील कर रहे थे? क्योंकि आप लास्ट टाइम जब वो इवेंट अटेंड करा था, आप जब इस बार गए तो then also you were feeling nostalgic. Nostalgic इसलिए फील कर रहे थे because you were recalling the old memories, पुरानी यादों में आप थे, है ना, that's why you were feeling nostalgic. So अब another point, I have made up my mind that I will attend the event again, ठीक है। I made up my, I have made up my mind that I will not miss any event like such. Made up my mind as I got an opportunity of meeting various or a number of content creators. I got an opportunity of meeting a lot of content creators. ठीक है, उसके बाद देखो आपको इतना पता है कि आपने वोकैब यूज करनी है, तो कभी भी जो 1 मिनट का टाइम मिलता है उसमें आप स्टोरी मत लिखो, इतना टाइम तो होगा ही नहीं। इंस्टेड ऑफ राइटिंग स्टोरी आप बस थोड़ा सा पार्ट लिख के राइट हैंड साइड में कोई एक पर्टिकुलर थिंग, अब आप शॉर्ट्स आपको याद आ गया उससे रिलेटेड आप 40-50 सेकेंड्स आराम से बोल लोगे। पिछले 3 सालों में नहीं हुआ उससे रिलेटेड आप 30 सेकेंड्स बोल लोगे। एक्साइटेड थे आप इस इवेंट के, उससे रिलेटेड 20 सेकेंड बोल लोगे। फिर इवेंट का ये बता दोगे। एक और चीज़ हुई थी, earlier we were getting an invitation only for one person, but later on we got the invitation for Two person. So वो क्या हुआ था वो थोड़ा सा आपने एक्सप्लेन कर दिया। फिर वहां पे आपने वो कैब कौन कौन सी यूज करनी है वो आपने लिख ली, ठीक है। वो कैब यूज करने के बाद मेड अप माई माइंड, आपने एक इडियम यूज कर लिया। और कौन सा इडियम यूज कर सकते हो? I was on cloud nine when when we got the second invitation, क्योंकि पहले तो इनविटेशन आया नहीं, पहले सिंगल इनविटेशन आया था बिकॉज कोविड प्रोटोकॉल्स की वजह से they were taking care of the number of people over there, so that's why उन्होंने सिंगल भेजा। But then we asked them and then they sent another, so I was on cloud nine, ठीक है, एक और इडियम हो गया, ठीक है। I was feeling a bit under the weather, ठीक है, just before the event. So जब ये इवेंट ट्वेंटी फोर्थ को होना था, I was not feeling well. So आप नॉट फीलिंग वेल की जगह यूज कर सकते हो I was feeling a bit under the weather for the last two days prior to the event, ठीक है, in the last two days prior to the event I was feeling a bit under the weather. So आपने वो भी इडियम यूज कर लिया। सो दैट मीन्स जब आप बिट अंडर द वेदर का मतलब होता है जब आप बीमार होते हो, ठीक है, तो उसे हम बोलते हैं बिट अंडर द वेदर। अब आपको ये चीज़ पता चल गई कि कैसे लिखनी है। बस आपने इसी तरीके से वो जो आपको वन मिनट का टाइम मिलता है उसमें थोड़ा सा पार्ट ही एक्सप्लेन करके बाकी आपने वोकेबलरी एंड इडियम्स मेंशन करने हैं बस। क्यों ये मेंशन करने ज़रूरी है कि यार स्टोरी तो आप नहीं भूलने वाले, बट वहाँ पे जो आपने इडियम्स और वोकैब इनकॉर्पोरेट करनी है वो आप ज़रूर भूल सकते हो। सो, इसीलिए वोकेबलरी एंड इडियम ज़रूर लिख लेना, so that you do not forget to incorporate these two things in your cue card answer. Because of these two things you can score well in your cue card. So cue card में वोकेबलरी एंड इडियम्स ये दोनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज हम शॉर्ट शॉर्ट आंसर्स में इडियम नहीं यूज़ कर सकते, है ना। सो इडियम्स आप कभी भी नोटिस करना इजीली आपके एक लेंदी आंसर में यूज़ हो सकते हैं और वो लेंदी आंसर हमारा Cue Card वाला आंसर ही होता है। सो, इस तरीके से आप किसी भी Cue Card को वन मिनट में कर सकते हो। बट अभी मैं वीडियो को एंड करने से पहले आप लोगों को ये बोलूँगी, अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर Cue Card टॉपिक में प्रॉब्लम आती है तो वो टॉपिक मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। I try to create a video like such on the same topic. So I hope you like this video and if that's a yes, do let us know in the comment section. Thank you.